हेलो दोस्तों, इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं Mukhymantri Kanya Sumangala Yojana के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। Mukhymantri Kanya Sumangala Yojana जो है, यह महिला एवं बाल विकास कल्याण के अंतर्गत यह मुख्यमंत्री जी की जो है एक योजना है। और यह क्यों बनाया गया है? भारत का सामाजिक ताना बाना स्वयं में जटिल और संवेदी है। सामाजिक, धार्मिक, शैक्षिक और पारिवारिक परिस्थितियाँ महिलाओं और बालिकाओं के लिए अनादिकाल से भेदभावपूर्ण रही हैं। समाज में प्रचलित कुरीतियाँ एवं भेदभाव जैसे कन्या भ्रूण हत्या, असमान लिंग अनुपात, बाल विवाह एवं बालिकाओं के प्रति परिवार की नकारात्मक सोच जैसे प्रतिकूलताओं के कारण प्रायः बालिकाएँ, महिलाएँ अपने जीवन संरक्षण, स्वास्थ्य एवं शिक्षा जैसे मौलिक अधिकारों से वंचित रह जाती हैं। इन सामाजिक कुरीतियों को दूर करने हेतु सरकारी और गैर सरकारी स्तर पर निरंतर प्रयास भी किए जा रहे हैं। इस परिवेश के दृष्टिगत उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कन्या सुमंगला योजना के रूप में नई पहल की जा रही है, जो अत्यंत आवश्यक है। राज्य सरकार द्वारा बालिकाओं एवं महिलाओं को सामाजिक सुरक्षा के साथ साथ विकास हेतु नए अवसर प्रदान करने के लिए यह योजना प्रारंभ की गई है। इसके फलस्वरूप जहाँ एक तरफ कन्या भ्रूण हत्या एवं बाल विवाह जैसी कुरीतियों के रोकथाम के प्रयासों को बल मिलेगा, वहीं दूसरी ओर बालिकाओं को उच्च शिक्षा व रोजगार के अवसरों की ओर बढ़ने का अवसर प्राप्त होगा। महिला सशक्तिकरण वर्तमान उत्तर प्रदेश सरकार की प्रतिबद्धता है। महिला सशक्तिकरण के आधारभूत स्तंभ स्वास्थ्य एवं शिक्षा हैं। प्रदेश में बालिकाओं के स्वास्थ्य एवं शिक्षा के स्तर में वृद्धि तथा उनके भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए ही राज्य सरकार द्वारा कन्या सुमंगला योजना बनाई गई है। इस योजना के अंतर्गत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की अवधारणा सुदृढ़ होगी तथा महिलाओं के सशक्तिकरण को भी बल मिलेगा। तो कन्या सुमंगला योजना के जो मुख्य उद्देश्य हैं, यह है उत्तर प्रदेश में स्वास्थ्य एवं शिक्षा की स्थिति को सुदृढ़ करना, प्रदेश में कन्या भ्रूण हत्या को समाप्त करना, प्रदेश में समान लिंग अनुपात स्थापित करना, बाल विवाह की कुप्रथा को रोकना, नवजात कन्या के परिवार को आर्थिक सहायता प्रदान करना तथा उत्तर प्रदेश में बालिका के जन्म के प्रति आम जन में सकारात्मक सोच विकसित करना व उनके उज्जवल भविष्य की आधारशिला रखना। इसी के अंतर्गत Mukhymantri Kanya Sumangala Yojana जो है यह बनाई गई है। और इसके लिए क्या अर्हता है, आवेदन के लिए क्या आवश्यक प्रपत्र हैं, इसे ये इसमें स्टेज 1 2 3 4 5 6 क्या है और किस स्टेज में कितना मिलेगा और कैसे ये भरना है, यह आवश्यक जानकारी जो है इस वीडियो में आप देखेंगे, तो इसे अंत तक आप देखें।
कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत लाभार्थी की पात्रता मतलब कि कौन कौन से लाभार्थी इसे भर सकते हैं। तो कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत लाभार्थी की पात्रता जो है, निर्धारित की गई है कि लाभार्थी का परिवार उत्तर प्रदेश का निवासी हो। क्योंकि यह उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दिया जा रहा है तो इसमें यह निश्चित है कि प्रदेश सरकार जो है प्रदेशवासियों के लिए ही करेगी। तो लाभार्थी का परिवार उत्तर प्रदेश का निवासी हो तथा उसके पास अस्थायी निवास प्रमाण पत्र हो, जिसमें ration card, Aadhaar card, voter पहचान पत्र, विद्युत, टेलीफोन का बिल, ये मान्य होगा। दूसरा, लाभार्थी की पारिवारिक वार्षिक आय अधिकतम तीन लाख रुपए हो। मतलब कि जिन लाभार्थी के परिवार की वार्षिक आय तीन लाख रुपए से कम है, वह इसमें पात्र होंगे। लेकिन पात्रता की और जो मेन शर्त है, वह शर्त है कि किसी परिवार की अधिकतम दो ही बच्चियों को योजना का लाभ मिल सकेगा। दो ही बच्चियों को। जैसे किसी के परिवार में एक लड़का है, एक लड़की है तो उस लड़की को मिलेगा। अगर किसी के परिवार में सिर्फ़ दो बेटियाँ हैं तो दोनों बेटियों को मिलेगा। तो लाभार्थी के परिवार का आकार या साइज़ परिवार में अधिकतम जो है, वह दो बच्चे होना चाहिए। किसी महिला को अगर द्वितीय प्रसव से जुड़वा बच्चे हुए हों और तीसरी संतान के रूप में लड़की है तो उसे भी उसका लाभ मिलेगा। यदि किसी महिला को पहले प्रसव से बालिका है और द्वितीय प्रसव प्रसव से जुड़वा बालिकाएँ हैं तो इस तरह से ऐसी अवस्था में तीनों बालिकाओं को इसका लाभ मिलेगा। यदि किसी परिवार ने अनाथ बालिका को गोद लिया हो तो परिवार की जैविक संतानों तथा विधिक रूप में गोद ली गई संतानों को सम्मिलित करते हुए अधिकतम दो बालिकाएँ इस योजना की लाभार्थी होंगी। कन्या सुमंगला योजना के क्रियान्वयन के स्तर यह छह श्रेणियों में बांटा गया है। प्रथम श्रेणी के अंतर्गत नवजात बालिकाओं न्यू बॉर्न गर्ल्स चाइल्ड, जिनका जन्म 1 अप्रैल 2019 या उसके पश्चात हुआ है, उसे लाभ मिलेगा। यह उस स्थिति में है मतलब कि नवजात बालिकाओं के लिए। द्वितीय श्रेणी के अंतर्गत वह बालिकाएँ सम्मिलित होंगी जिनका एक वर्ष के भीतर संपूर्ण टीकाकरण हो चुका हो तथा उनका जन्म 1 अप्रैल 2018 से पूर्व न हुआ हो। तृतीय श्रेणी के अंतर्गत वह बालिकाएँ सम्मिलित होंगी जिन्होंने चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान प्रथम कक्षा में प्रवेश लिया हो, कक्षा एक में। चतुर्थ श्रेणी के अंतर्गत वह बालिकाएँ सम्मिलित होंगी जिन्होंने चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान छठी कक्षा में प्रवेश लिया हो, क्लास सिक्स। पंचम श्रेणी के अंतर्गत वह बालिकाएँ सम्मिलित होंगी जिन्होंने चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान नवी कक्षा में प्रवेश लिया हो। और षष्ठम श्रेणी के अंतर्गत वह सभी बालिकाएँ सम्मिलित होंगी जिन्होंने बारहवीं कक्षा उत्तीर्ण करके चालू शैक्षणिक सत्र के दौरान स्नातक डिग्री या कम से कम दो वर्षीय डिप्लोमा में प्रवेश लिया हो। तो दो वर्षीय डिप्लोमा में प्रवेश लिया हो, अर्थात जो बच्चियाँ जो बच्चियाँ जो है इंटरमीडिएट की परीक्षा को उत्तीर्ण करके और वह जो है बीए, बीएससी, बीकॉम या अन्य समकक्ष डिग्रियाँ शामिल होंगी, या फिर दो वर्षीय मान्यता प्राप्त डिप्लोमा कोर्स जैसे पॉलिटेक्निक, फार्मेसी, आईटीआई, नर्सिंग, प्रबंधन इत्यादि समकक्ष कोर्स मान्य होंगे। आईटीआई में कक्षा दसवीं के बाद भी प्रवेश संभव है, इसलिए कक्षा दस पास छात्राएँ इसमें आवेदन कर सकती हैं। अगर वह पॉलिटेक्निक और आईटीआई में जाती हैं तो वह भी इसकी हकदार हैं। कन्या सुमंगला योजना को जो छह श्रेणियों में बांटा गया है, इस योजना के अंतर्गत लाभार्थी का वर्गीकरण, मतलब कि जो धनराशि का वितरण है वह इस प्रकार किया गया है कि प्रथम श्रेणी के लिए यानी बालिका के जन्म होने पर दो हजार रुपए एक मुश्त, द्वितीय श्रेणी के लिए बालिका के एक वर्ष तक पूर्व पूर्ण टीकाकरण के उपरांत एक हजार रुपया, तृतीय श्रेणी कक्षा प्रथम में बालिका के प्रवेश के उपरांत एक मुश्त दो हजार रुपया, चतुर्थ श्रेणी कक्षा छह में बालिका के प्रवेश के उपरांत दो हजार रुपया एक मुश्त, पंचम श्रेणी कक्षा नौ में बालिका के प्रवेश के उपरांत तीन हजार रुपया और षष्ठम श्रेणी है ऐसी बालिकाएँ जिन्होंने कक्षा बारहवीं उत्तीर्ण करके स्नातक या दो वर्षीय या अधिक अवधि के डिप्लोमा कोर्स में प्रवेश लिया है, इन्हें एक मुश्त पांच हजार रुपए का प्राविधान है। तो स्टेज वन में, स्टेज वन हो गया कि एक चार दो हजार उन्नीस को या उसके बाद जन्म लेने वाली बालिका को दो हजार के एक मुश्त धन से लाभान्वित किया जाएगा। स्टेज टू, जो कि बच्ची एक साल की हो गई है और उसे पूर्ण टीका लग चुका है और उसका जन्म एक अप्रैल 2018 से पहले नहीं उसके बाद हुआ है, तो उस, उसे भी इसका लाभ होगा। स्टेज थ्री, कक्षा एक में जो बच्चे प्रवेश लिए हैं, जो बच्चियाँ प्रवेश लिए हैं, जो लाभार्थी इसके पात्रता को पूरा करते हैं, वह जो है कक्षा एक में जिनका इस सत्र में प्रवेश हुआ है वह इसके हकदार हैं। लेकिन शर्त है कि उस बालिका की आयु तीन वर्ष से अधिक या उसके बराबर होनी चाहिए। तो कक्षा एक में प्रवेश होता है तो बच्चे की उम्र कम से कम पांच साल, साढ़े पांच, छह साल होती है। तो कक्षा एक में जिन बच्चियों का प्रवेश हुआ है वह इसके हकदार होंगी। स्टेज फोर, चालू शैक्षणिक वर्ष के दौरान कक्षा छह में दाखिला लेने वाली बालिका को दो हजार रुपए एक मुश्त और एज बाउंडेशन होगा सात साल से अधिक होना चाहिए। इसी तरह से स्टेज फाइव है, शैक्षणिक वर्ष के दौरान कक्षा नौ में दाखिला लेने वाली बालिका को तीन हजार रुपए मिलेगा।
स्टेज सिक्स, जो बालिकाएँ कक्षा दस और बारह की कक्षा उत्तीर्ण कर चुकी हैं, वर्तमान शैक्षणिक वर्ष में स्नातक डिग्री या पॉलिटेक्निक कर रहे हैं या दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स कर में दाखिला लिया है, उन्हें एक मुश्त जो है पाँच हज़ार रुपए धन से लाभान्वित किया जाएगा और बालिका की आयु जो है बारह वर्ष से अधिक या उससे उसके बराबर होनी चाहिए। तो लाभार्थी को योजना के अंतर्गत जो देय धनराशि है, वह पीएफएमएस के माध्यम से उसके बैंक खाते में हस्तांतरित की जाएगी। लाभार्थी के अवयस्क होने की स्थिति में देय धनराशि लाभार्थी की माता के बैंक खाते में, लाभार्थी की माता के बैंक खाते में, और अगर माता की मृत्यु हो गई है तो उस स्थिति में पिता के बैंक खाते में हस्तांतरित की जाएगी। अगर माता और पिता दोनों की मृत्यु हो गई है तो अभिभावक के बैंक खाते में हस्तांतरित की जाएगी। लाभार्थी के वयस्क होने की दशा में देय धनराशि लाभार्थी के बैंक खाते में हस्तांतरित की जाएगी। माता पिता की मृत्यु होने की दशा में मृत्यु प्रमाण पत्र साक्ष्य के रूप में संलग्न करना होगा। प्राथमिक रूप से ऑन आवेदन ऑनलाइन माध्यम से स्वीकार किए जाएँगे। जो आवेदन करना है वह ऑनलाइन, लेकिन ऐसे आवेदक जो ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करने में सक्षम नहीं है, वे अपने आवेदन ऑफलाइन माध्यम से भी खंड विकास अधिकारी, उप जिलाधिकारी, जिला परिवीक्षा अधिकारी, उप मुख्य परिवीक्षा अधिकारी के कार्यालय में जमा कर सकेंगे। आवेदन पत्र का प्रारूप विभागीय वेबसाइट पर उपलब्ध है और यह साइट जो है M K S Y dot U P dot G O V dot in है। इसे भरने के लिए किन किन प्रमाण पत्रों की आवश्यकता है? कक्षा में प्रवेश का प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र यानी वह उत्तर प्रदेश का स्थायी निवासी हो, छात्रा का आधार, वैध मोबाइल नंबर, इसी मोबाइल नंबर और यह मोबाइल नंबर बीच में चेंज नहीं होगा तो जो स्थिर मोबाइल है, स्थिर मोबाइल नंबर है, उस नंबर को दिया जाएगा। फोटो पहचान पत्र पिता या माता का, परिवार की वार्षिक आय के संबंध में स्व सत्यापन, और इसमें जो है दस रुपए की स्टाम्प पेपर पर शपथ पत्र है, शपथ पत्र है, इस शपथ पत्र पर सभी डिटेल्स जो है दिए गए हैं। आवेदक व बालिका का नवीनतम संयुक्त फोटो, मतलब माता का बच्ची के साथ या पिता का बच्ची के साथ या अभिभावक का, जो आवेदक के अभिभावक के रूप में होंगे। बैंक पासबुक की फोटोकॉपी जिसमें आईएफएससी कोड एवं खाता संख्या साफ साफ लिखा हो, मदर का, फादर का या अभिभावक का या फिर बच्चे का अगर वयस्क है तो, और एक फोटो विद्यालय यूनिफॉर्म में स्कैनिंग हो हेतु जो है चाहिए। इसकी जो पात्रता है, यह पात्रता जो है आपको बताया जा चुका है।
भुगतान की जो कार्यवाही है, मुख्यालय द्वारा प्राप्त होने की तिथि से तीन माह के भीतर भुगतान की कार्यवाही सुनिश्चित की जाती है। तो भुगतान जो है प्रायः जून, सितंबर, दिसंबर व फरवरी माह में किए जाएँगे और जो देय धनराशि है वह पीएफएमएस के माध्यम से ऑनलाइन उसके बैंक खाते में हस्तांतरित की जाएगी। कन्या सुमंगला योजना में सभी श्रेणियों के आवेदकों के आवेदन हेतु सामान्य अभिलेख क्या क्या चाहिए? आवेदन पत्र पर माता, पिता या अभिभावक का बालिका के साथ नवीनतम संयुक्त फ़ोटो होना अनिवार्य है। माता पिता के आधार कार्ड व बालिका का आधार कार्ड की छाया प्रति आवेदन पत्र के साथ संलग्न और अपलोड की जाएगी। यदि आवेदक का आधार कार्ड उपलब्ध नहीं है तो निम्न फ़ोटो पहचान पत्रों में से कोई एक अनिवार्य रूप से संलग्न या अपलोड किया जाएगा, जैसे PAN card, voter ID, driving licence, passport, bank या पोस्ट ऑफ़िस पासबुक। सरकारी नौकरी में कार्यरत हैं तो विभागीय पहचान पत्र, पेंशनर है तो पेंशनर फ़ोटो, आईडी कार्ड। परिवार की वार्षिक आय के संबंध में स्व सत्यापन है और ये फ़ोटो जो है, एक परिवार में एक से अधिक लाभार्थी होने की स्थिति में दूसरी बालिका का आवेदन पत्र भरे जाने के दौरान पहले से पंजीकृत बालिका की कन्या सुमंगला पहचान पंजीकरण संख्या का उल्लेख करना होगा। जो आईडी एक मिलेगी, एक नंबर मिलेगा, तो अगर हम एक परिवार के दो बच्चों का भरते हैं तो पहले परिवार, माने परिवार के पहले बच्ची का जो भरा गया था उसका जो है आईडी नंबर दूसरे वाले में भरना अनिवार्य होगा। सभी संलग्न का आवेदक द्वारा स्वयं सत्यापित करने के उपरांत ही संलग्न या अपलोड किए जाएँगे। इस बात का ध्यान रहे, सेल्फ अटेस्टेड। आवेदक को एक अस्थायी मोबाइल नंबर आवेदन के समय देना होगा। निर्धारित संलग्न प्रारूप संख्या एक पर शपथ पत्र जो कि दस रुपए की स्टाम्प पेपर पर देना अनिवार्य होगा। शपथ पत्र पिता, माता या पिता के न होने पर माता तथा माता पिता दोनों के न होने पर अभिभावक द्वारा दिया जाएगा। यदि बालिका वयस्क है तो शपथ पत्र स्वयं बालिका द्वारा भी दिया जा सकता है। शपथ पत्र में आवेदक का नाम, पता, परिवार के सदस्यों तथा बच्चों की संख्या, परिवार की वार्षिक आय, बालिका के जन्म तथा शिक्षा संबंधी विवरण आदि जानकारी उल्लेखित की जाएगी। सभी आवेदकों हेतु अनिवार्य अभिलेखों की सूची। बैंक खाते के पासबुक की छाया प्रति, निवास प्रमाण पत्र जिसमें ration card, Aadhaar card, voter ID, driving licence, passport, जीवन बीमा पॉलिसी, गैस कनेक्शन बुक, विद्युत बिल, जल कर रसीद, गृह कर रसीद, टेलीफोन बिल या बैंक पासबुक में से कोई एक कोई एक जो यह प्रूफ करता है कि आप उस पर्टिकुलर जो आपने जगह दिया है, स्थान दिया है, पता दिया है, वहाँ पर आप निवास करते हैं। फ़ोटो पहचान पत्र, पैन कार्ड, Pensioner photo ID card, Aadhaar card, voter ID, driving licence, passport, bank passbook या सरकारी नौकरी में कार्यरत है तो विभागीय पहचान पत्र में से कोई एक। अर्थात निवास प्रमाण पत्र के लिए एक, रेजिडेंस के लिए और एक जो है आईडी। परिवार की वार्षिक आय के संबंध में स्व सत्यापन है और यह स्व सत्यापन जो है निर्धारित प्रारूप पर शपथ पत्र के रूप में। बालिका का नवीनतम फ़ोटो, आवेदक व बालिका का नवीनतम संयुक्त फ़ोटो। परिवार आईडी हेतु पहले से पंजीकृत बालिका की कन्या सुमंगला पहचान या पंजीकरण संख्या रसीद यदि लागू हो। यानी अगर दो बच्चियों का भरा जा रहा है तो पहले जिस बच्ची का आवेदन किया गया है, उसका जो पंजीकरण संख्या है, वह दूसरे बालिका में भरना होगा। विधिक रूप से गोद लेने का प्रमाण पत्र अगर किसी बच्चे को जो है गोद लिया गया है, अगर वह उस पर लागू होता है तो मृत्यु प्रमाण पत्र जैसा कि उसमें बताया गया था कि अगर किसी भी, किसी बच्चे के जो है माता पिता दोनों जीवित नहीं हैं, अभिभावक हैं तो उसमें जो है मदर फादर का जो है मृत्यु प्रमाण पत्र संलग्न करना होगा। यह शपथ पत्र है, प्रारूप संख्या एक। यह दस रुपए के स्टाम्प पेपर पर देना होगा। अब इसमें जो है, ये जो दिया गया है, यह पूरा डिटेल होगा। अब देखिए, यहाँ पर जो दिया गया है एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये जो नंबर है यहाँ पर लिखा ना कि जैसे मैं तो मैं में यहाँ पर यह शपथी के हस्ताक्षर या बाएँ हाथ के अंगूठे का निशान, नाम और पता यहाँ पर होगा। तो यह शपथ जो है पिता, माता या अभिभावक की ओर से होगा। तो जो आवेदन करता है, बच्ची की तरफ़ से जो आवेदन करता है, उसके द्वारा जो है यह दिया जाएगा। शपथ पत्र पिता पिता के न होने पर माता तथा माता पिता दोनों के न होने पर अभिभावक द्वारा दिया जाएगा। यदि बालिका वयस्क है तो शपथ पत्र स्वयं बालिका द्वारा भी दिया जा सकता है। वयस्क से तात्पर्य हो गया कि यदि बालिका की उम्र 18 वर्ष या उससे अधिक है तो वह स्वयं जो है डिक्लेरेशन दे सकती है। यदि आवेदन गोद ली गई बालिका के लिए किया जा रहा है तो उसका विवरण भी शपथ पत्र में शामिल करना होगा। तो यह हो गया शपथ पत्र, जो कि दस रुपए की स्टाम्प पेपर पर होगा, यह मस्ट है। और दूसरा दूसरा जो है, जो विद्यालय से एडमिशन सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जैसा कि एक एक सैंपल के लिए ये मैंने एक लगा दिया है, इसमें स्कूल कोड और यू डायस कोड यह मस्ट है। जिस भी विद्यालय में बच्ची पढ़ती है, उस विद्यालय के पैड पर या उस विद्यालय द्वारा यह लिख करके दिया जाएगा। स्कूल कोड संख्या जिसमें होना अनिवार्य होगा और यू डायस कोड होना अनिवार्य होगा। तो जो भी लाभार्थी हैं, जितना शीघ्र हो सके यह प्रपत्रों को पूरा करके और आवेदन करें। Thank you.